Hello guys, 100 word per minute editorial dictation start होगी 5 सेकेंड बाद। स्टार्ट। तालिबान के काबुल में कब्जे के बाद से विश्व बिरादरी में यह चर्चा जोर पकड़ता जा रहा है कि आखिर कितने देश अफगानिस्तान के साथ राजनयिक संबंध बहाल रखेंगे। अभी जिस अफरा तफरी का माहौल बना है उसमें कई देश अपने दूतावास बंद कर रहे हैं। क्या उनका ये कदम स्थायी होगा? मुझे लगता नहीं है कि ऐसा होगा। दुनिया बहुत मतलबी है, केवल अपने बारे में सोचती है। अफगानिस्तान के आम नागरिकों के साथ क्या हो रहा है यह उनकी व्यक्तिगत समस्या है। दुनिया वाले शुरू से इस दिशा में पेशेवर दृष्टिकोण अपनाते रहे हैं। याद किया जा सकता है जनवरी 1933 में अडोल्फ हिटलर की जर्मनी के चांसलर के रूप में नियुक्ति और नाजियों का सत्ता पर कब्जा होना। उसी के साथ ही यहूदियों का जनसंहार का शुरू होना। मगर तथाकथित मित्र राष्ट्र अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, सोवियत रूस का नाजी जर्मनी के साथ संपूर्ण राजनयिक संबंध उस दरमियान भी बना रहा था जो दूसरे विश्व युद्ध के शुरू होने के बाद समाप्त हुआ था। इसी तरह बहुत संभव है कि तालिबानी अफगानिस्तान के साथ भी अनेक देशों का रिश्ता यथावत चलता रहे। पैरा। हताशा की लपटें पड़ा। ऐसा लगता है कि भारतीय परिप्रेक्ष्य में कानून संबंधी आदर्श बातें व्यवहार में शायद केवल कानून की किताबों और संविधान तक ही सीमित हैं। इस देश, यहाँ के समाज और ज़मीनी धरातल और हकीकत में कानूनी समदर्शिता, न्याय, नैतिकता, प्राकृतिक विधि या क्षमता आदि उच्च आदर्श की परिकल्पनाएँ एक दुस्वप्न सरीखी हैं। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर एक युगल की आत्मदाह की घटना और उसके कारणों के ब्यौरे ने बहुत कुछ साफ किया।
पुलिस में शिकायत के बावजूद आम तौर पर जैसा होता है, बलात्कार पीड़िता और उसका मित्र हर जगह से निराश और परेशान हो गए। खबरों के मुताबिक उल्टे उसी के खिलाफ केस बनाकर उसे परेशान किया जाने लगा। नतीजा सबके सामने है। यह कठोर सच है कि गरीब और कमज़ोर लोगों को न्याय न मिलना एक सामान्य सी घटना बनती जा रही है, लेकिन इस मामले में पूरे देश में उत्तर प्रदेश ज़्यादा ही जाना जाने लगा है। इस तरह की घटनाएँ राज्य में पूर्व में भी कई बार हो चुकी हैं, लेकिन जो घटनाएँ मीडिया में अपना स्थान बना पाती है, उन्हीं को लोग जान पाते हैं। इस तरह अपनी जान देने वाले निराश लोगों की एक ही शिकायत रहती है कि पुलिस, वहाँ का प्रशासनिक अमला और सरकारें भुगतभोगियों की बिल्कुल मदद नहीं करती, उनकी शिकायत तक दर्ज नहीं की जाती, उल्टा उन पर ही फर्जी अनपेक्षित आरोप लगाकर उन्हें ही प्रताड़ित किया जाता है और मुख्य अपराधियों को बचाया जाता है। सबसे दुखद स्थिति यह है कि उत्तर प्रदेश के अनेक जिला प्रशासन के भवनों, लखनऊ विधानसभा भवन और अब सुप्रीम कोर्ट के सामने न्याय न मिलने के कारण युवक युवतियों द्वारा आग लगाकर जान देने या इसकी कोशिश की घटनाओं के बावजूद भारतीय पुलिस और न्यायिक प्रणाली अपनी कार्य प्रणाली का पुनरावलोकन करने, उसकी पुनर्समीक्षा करने और उसमें सुधार लाने को कतई राजी नहीं है। ऐसी लगातार घटनाओं के बाद भी सब कुछ ज्यों का त्यों चल रहा है। आखिर हमारे देश में न्याय पर सत्ताधारी वर्ग, पैसे और रसूख वालों माफियाओं का ही राज क्यों है? एक गरीब की सरेआम हत्या होने के बावजूद हमारा तंत्र और प्रशासन इतना लचर और निष्क्रिय क्यों बना रहता है? हमारी न्यायिक व्यवस्था का झुकाव गरीबों के विरुद्ध धनी और ताकतवर लोगों की तरफ ही क्यों बना रहता है? यह कैसा लोकतंत्र है जिसमें गरीबों को न्याय पाने से बिल्कुल वंचित रखा जा रहा है?
ब्रिटिश काल से चली आ रही पुलिस और न्यायिक प्रणाली की पुनर्समीक्षा होनी चाहिए और इसमें वर्तमान समय के अनुसार आमूलचूल परिवर्तन होने ही चाहिए। पैरा। बढ़ती बेरोजगारी और महामारी के इस कठिन संकट के दौर में आम जनता को राहत के साथ महंगाई पर रोक लगाने के बजाय सरकारी तेल और गैस कंपनियां दिन प्रतिदिन पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस की कीमतों में बढ़ोतरी कर रही है। पेट्रोल अब सौ रुपये प्रति लीटर के पार हो चुका है। वही हाल कमोबेश डीजल का भी है। आम जनता अब सब कुछ भूलते हुए बड़ी कीमतों को अपनी आदत में उतार रही है और अभ्यस्त हो रही है। लेकिन इसी बीच सभी परिवारों की मूलभूत आवश्यकताओं में प्रमुख भूमिका निभाने वाला किचन और संभालने वाला एलपीजी गैस अब अपना रौद्र रूप दिखाने लगा है। गैस सिलेंडर के दामों में पच्चीस रुपये की बढ़ोतरी कर दी गई। अब गैस सिलेंडर का दाम साढ़े आठ सौ रुपये से पार कर चुका है। पेट्रोल, डीजल और गैस के सिर्फ दामों में इजाफे की बात नहीं, इन सभी के दामों में बढ़ोतरी के चलते फल, सब्जी, चीनी, दाल और दवाओं के दामों में भी निरंतर वृद्धि देखने को मिल रही है। ऐसी बढ़ती बेरोजगारी और आसमान छूती महंगाई कहीं देश को भुखमरी जैसे आपदा से जूझने पर न मजबूर कर दे। सरकार को इस महंगाई के ऊपर समय रहते ध्यान देने की आवश्यकता है। अगर मौजूदा सरकार लगातार बढ़ती महंगाई से अपना ध्यान हटाती रही तो आने वाला समय एक बड़े संकट का समय होगा। पैरा। आधुनिकता के इस दौर में सोशल मीडिया और उस पर पीले पीले इमोजी ने शब्दों को यह दिखा दिया है कि युवा पीढ़ी की रुचि अब शब्दों में तेज़ी से कम हो रही है। वे अब भावनाओं को दर्शाने में देर नहीं करना चाहते। वे शब्दों पर समय खर्च क्यों करना जैसा महसूस करते हैं, उसे एक ही क्लिक में इमोजी से व्यक्त कर देते हैं। बढ़ती उत्तेजना और कम होता रचना शिल्प इसका प्रमाण है। आलम यह है कि आगामी हिंदी दिवस की शुभकामनाएं भी अंग्रेजी में लिखी जाएंगी और खुशी व्यक्त करने के लिए विख्यात मुस्कुराने वाला इमोजी भी लगा दिया जाएगा। भाषाओं के पतन का कारण यह इमोजी नहीं, वह आलसी युवा सोच है जो काम को आसान बनाने में विश्वास रखती है। आधुनिकता को कीबोर्ड से जोड़कर देखने वाले लोग शायद यह भूल जाते हैं कि बुद्धि को कलम से जोड़कर देखा जाता है। जब हम बोलचाल में इमोजी और सांकेतिक भाषा का प्रयोग नहीं करते तो लिखने में क्यों करें, जबकि लिखने से ही तो हमारी भावनाओं की गहराई और शब्दों के वजन का पता चलता है। पर शायद आलसी युवाओं को यह तर्क समझ या पसंद नहीं आ रहा है, क्योंकि शब्द सिमट रहे हैं। स्टॉप।